Hello friend, तो चलिए आज के वीडियो हम जानते हैं कि काइनमास्टर में जब आप वीडियो को एक्सपोर्ट करते हैं, एडिटिंग करने के बाद जो है वीडियो को जब आप सेव करते हैं तो उसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो चलिए मैं कुछ टिप्स बताने वाला हूँ, कुछ टिप्स बोलिए चाहे टिप्स बोलिए, तो कुछ टिप्स बताने वाला हूँ। अगर उस चीज़ को आप फॉलो करेंगे तो बिल्कुल जो है काइनमास्टर में जो है एक्सपोर्ट जो है थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा, उसका स्पीड थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा। सपोज कि कोई आप वीडियो एडिट करते हैं और एडिट करने के बाद जो है एक्सपोर्ट करते हैं, तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि आप देखिए यहाँ पर जनरली जो है फुल एच डी या एच डी क्वालिटी में तो करते ही होंगे, ठीक है, और फुल एच डी या एच डी में ही सफिशिएंट है। तो आप जो ये बीट रेट जो रखते हैं ना, आप इसको जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे उतना ज़्यादा जो है आपका एम बी बढ़ेगा। लेकिन जो है आपको बीट रेट रखना है आठ, ठीक है, आपको आठ रख के बीट रेट जो है करेंगे तो आपका क्वालिटी भी जो है बहुत सही रहेगा, ठीक है, बहुत सफिशिएंट रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, क्वालिटी बहुत बढ़िया ही रहेगा, ठीक है। तो आठ बिट रेट रखना है और आपको फुल एच डी या एच डी रखना है और आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट करना है। और यहाँ पे देखिए फ्रेम रेट आपको सिक्सटी कर लेना है। सिक्सटी कैसे इनेबल करना है वो सेटिंग में जाके आपको कर लेना है। तो फ्रेम रेट सिक्सटी रखिए। उसके बाद ध्यान रखिए जब वीडियो एक्सपोर्ट करते हैं ना, तो ये वाला जो स्क्रीन है, ये स्क्रीन को जो है आपको ऑफ नहीं होने देना है, ठीक है। अगर जो है आपका लॉक हो जाता है तो उसकी स्क्रीन लॉक टाइम को जो है बढ़ा दीजिए और बीच बीच में स्क्रीन को टच करते रहिए ताकि ये स्क्रीन ऑफ ना हो। स्क्रीन ऑफ होने से भी स्लो हो जाता है। दूसरा चीज़ है कि बीच में कोई फ़ोन कॉल वगैरह नहीं आना चाहिए। फ़ोन कॉल आ जाता है तो उसमें क्या होता है कि आपका जो है वो भी एक्सपोर्ट वाला स्पीड जो है वो स्लो हो जाता है। तो कोशिश कीजिए कि फ़ोन कॉल ना आए, या तो उसमें जो है आप फ्लाइट मोड करके एक्सपोर्ट कीजिए, या फिर जो है नो डिस्टर्ब मोड होता है तो वाला जो है कीजिए, वो ऑन करके जो है कीजिए। तो आपको ये अगर दो तीन चीज़ अगर आप फॉलो करते हैं तो बिल्कुल जो है आपका काइनमास्टर का एक्सपोर्ट स्पीड बढ़ जाएगा। और आप कमेंट में ये भी बताइए कि आपका बढ़ा कि नहीं। मैं तो यही से ही यूज़ करता हूँ कि फुल एच डी या एच डी में एक्सपोर्ट करता हूँ, फ्रेम रेट सिक्सटी रखता हूँ और बिट रेट आठ रख के इसको एक्सपोर्ट करता हूँ। और इस स्क्रीन को कभी ऑफ नहीं होने देता। जैसे कि यहाँ पे एक्सपोर्ट होता है तो ये स्क्रीन में जो है यहाँ कभी जो है ऑफ नहीं होने देता हूँ और बीच में दूसरा कोई एप्लीकेशन में भी नहीं जाना है आपको। तो ये वाला जो है आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद जो है आपको फ्लाइट मोड रख देना है, बीच में कॉल वगैरह ना आए। तो ये सब चीज़ अगर आप ध्यान रखते हैं तो बिल्कुल इसकी स्पीड जो है इंक्रीज होगा। और जो है आप बताइएगा कि आपको इससे जो है स्पीड इंक्रीज हुआ कि नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स यही आपको साथ शेयर करना था। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।